आप सभी दर्शकों को मेरे YouTube channel में स्वागत है।
sridevi ने न ही सिर्फ bollywood बल्कि साउथ फिल्म इंडस्ट्री में भी अपनी चांदनी बिखेरी है। ये एक ऐसी अदाकार हैं जिसने bollywood में एक्टिंग के मायने ही बदल दिए। हर किरदार को बड़े की बखूबी से निभाती थी। ये अपनी शर्तों पर काम करना पसंद करती थी। इन्हें bollywood की पहली फीमेल सुपरस्टार के नाम से पहचाने जाने लगा। वह सही मायने में एकमात्र ऐसी फीमेल लेजेंड है जो हिंदी, तमिल, मलयालम, कन्नड़ और तेलुगु सिनेमा में नंबर एक थी। अपनी फिल्मों को अकेले सफल बनाने वाली अभिनेत्री बनी और भारतीय फिल्मों में अभिनेत्रियों का दर्जा ऊंचा किया। इन्हें bollywood की माई बोला गया क्योंकि मेल एक्टर्स की तुलना में अधिक प्रभावी थी, जिस वजह से उन्हें ज्यादा पैसे भी दिए जाने लगे। साथ ही एलजीबीटी कम्युनिटी के लिए भी मसीहा बनी और उनके हक के लिए आवाज उठाई। वाकई इनका व्यक्तित्व बहुत प्रभावशाली था। ये एक निडर और साहसी अदाकार थी। sridevi ने अपना फिल्मी करियर बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट शुरू किया। sridevi को मलयालम मूवी पूम बत्ता के लिए केरला स्टेट फिल्म अवार्ड दिया गया था। चाइल्ड आर्टिस्ट के तौर पर उन्होंने bollywood फिल्म जूली से अपने हिंदी फिल्म करियर की शुरुआत की थी। तमिल फिल्म मुंद्रु मुदिच्छु उन्नीस सौ सेवेंटी से एडल्ट रोल की शुरुआत की थी। इसके बाद sridevi ने तमिल और तेलुगु सिनेमा में खुद को एक बेमिसाल एक्ट्रेस साबित किया और वैथिनिले जैसी सुपरहिट फिल्म दी। उन्नीस सौ उनहत्तर में सोलह सावन से अपने bollywood करियर का आगाज किया, लेकिन उन्हें सफलता उन्नीस सौ तिरासी में आई मूवी हिम्मतवाल से मिली, जिसमें इनकी अपोजिट जितेंद्र थे। इस फिल्म का सॉन्ग नैनों में सपना सपनों में सजना काफी हिट हुआ था। उसके के बाद फिर उन्हीं जितेंद्र के साथ एक फिल्म तोहफा में काम किया और उसने इस फिल्म ने कमाई के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए।
आप सभी दर्शकों को ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट्स करके बताएं।